हेलो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे नए ब्लॉग में। तो दोस्तों सुबह हो गई है और अभी छः बज रहे हैं, ठंड जो है काफ़ी तेज है। तो उठते ही हम सब्जी काटने लगे हैं। झाड़ू हमारी लग गई है जो कि बिटिया ने लगाई है और हम सब्जी काटने लगे थे। वैसे तो नहाकर ही ये सारे काम करते हैं, पर अभी जो है बाथरूम खाली नहीं था तो हमने कहा चलो सब्जी जब तक काट के रख देते हैं, इसमें भी टाइम लगेगा सेमी वगैरह साफ करने में, तो इसमें किनारे किनारे जो नसें होती हैं वो निकालनी पड़ती हैं। तो सब्जी वगैरह कट करके रख दी थी और उसके बाद में नहाकर आ गए हैं। चाय वाय हमारी बन गई है, सभी लोग चाय पी चुके हैं, पर अभी हमने नहीं पी है तो हमने सोचा पहले सब्जी बनने के लिए रख देते हैं, आटा भी लगा के रख देंगे, उसके बाद में ही चाय पियेंगे। अगर चाय पीने लगेंगे तो फिर सार्थक को देर हो जाएगी स्कूल जाने में, तो पहले सब्जी बनने के लिए रख देते हैं, उसके बाद में चाय पियेंगे। तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा तेल डाला है और फिर डाल दिए हमने सब्जी जो कि सेमी आलू की है, और उसके बाद में ऊपर से मसाले डाले हैं जो कि हम डेली सब्जी में जो मसाले यूज करते हैं वही वाले मसाले डाले हैं, धनिया, मिर्च और हल्दी, गरम मसाला और नमक, तो सारी चीज़ें डाल दी हैं। उसके बाद में थोड़ा सा आधी कटोरी पानी डाला है क्योंकि इस समय कच्चे आलू हैं तो इसी ये बहुत जल्दी से पक जाते हैं नए वाले आलू। तो बस ढक दिया है और अभी लहसुन वगैरह से फ्राई नहीं किया है, जब बन जाएगी सब्जी हमारी तब उसके बाद में लहसुन से फ्राई करेंगे। और यहाँ पे चाय हमने पीना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों आप लोग भी आ जाइए, चाय पी लीजिएगा आके गर्मा गर्म। और आज हमारी चाय काफ़ी लेट हो रही है क्योंकि चाय पीने लगते तो लेट हो जाता है, तो चाय वगैरह पी के उसके बाद में सब्जी भी हमारी बन गई थी जल्दी से, तो यहाँ पे सब्जी निकाल ली है कढ़ाई से। उसके बाद में फिर से डालेंगे थोड़ा सा तेल और फिर जो है हरी मिर्च और लहसुन से सब्जी को फ्राई कर देंगे, फिर बनाएंगे पराठे। तो यहाँ पे पहले हमने चार पांच पूड़ियाँ निकाल दी थी सार्थक के लिए, तो आर्थर भी खा लेंगे और सार्थक भी स्कूल ले जाएंगे। तो वही हमने सब्जी छौंकने के लिए तेल डाला था, तो उसी में तीन चार पूड़ियाँ निकाल दी हैं और फिर बाद में बनाएंगे। और यहाँ पे सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई और बहुत ही अच्छी भी बनी थी। और हमने सोचा तो पूड़ियाँ ही बाद में निकाल लेंगे, तो फिर पूड़ियाँ ही बना ली थी, रोटियाँ नहीं बनाई थी। तो बस खाना हमारा तैयार है एकदम से, और सार्थक को तैयार करेंगे, फिर उनके लिए जो है टिफिन वगैरह जब तक खाना हमारा ठंडा हो रहा है तब तक उनको तैयार कर देंगे। तो सार्थक स्कूल चले गए हैं, उनको बस तैयार करके भेज दिया है उनका टिफिन लगा के। और फिर यहाँ पे हम सेकने लगे हैं पूड़ियाँ। तो सार्थक के पापा अभी जो है भेजने के लिए गए हैं उनको, क्योंकि उनकी गाड़ी भी वही आठ बजकर पचास मिनट पे आ जाती है, तो वो भेजने चले गए थे। उसके तब तक हमने पूड़ियाँ जो है बना दी थी। तो सभी लोग खाना पीना खा चुके हैं। उसके बाद में बर्तन धोने लगे हैं, झाड़ू हमारी बाद में लगेगी और आज हमें बहुत सारा काम करना है। तो आज हम जो है हमें नमक मिर्च भी पीसना है, क्योंकि इस समय आलू का सीजन चल रहा है, तो कभी पराठे तो कहीं कुछ कहीं कुछ बनता ही रहता है। तो बिना नमक मिर्च के मतलब मज़ा ही नहीं आता है, जो कि हम सील पर पीसेंगे हरा धनिया वाला नमक मिर्च। तो हम सोचे हैं जल्दी से काम कर लें, उसके बाद में आर्थर सो जाएंगे तब ये सारे काम दोपहर में निपटा लेंगे, क्योंकि वो करने नहीं देते हैं। और अभी हमारे ढोलू मोलू जो है इधर खेलने में लगे हुए हैं। इनका जो है दोपहर में ही जब धूप निकल आती है तभी ये बहुत ही मन से खेलते हैं। तो अभी ये अकेले रह जाते हैं घर पर, बच्चे सभी स्कूल चले जाते हैं तो ये अकेले ही खेलते रहते हैं। तो यहाँ पे हमारी झाड़ू लग रही है, झाड़ू लगाने के बाद में ही और आज हम रसगुल्ले भी बनाने वाले हैं, तो रसगुल्ले बनाएंगे, उसके बाद में नमक मिर्च वगैरह पीसेंगे। और हमारे सभी दोस्तों ने बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट किए हैं, हमें बहुत ही अच्छा लगा। और आप लोग कमेंट बहुत ही सच में बहुत ही प्यारे प्यारे करते हैं। तो आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। आप लोग ऐसे ही प्यारे प्यारे कमेंट करिएगा और ए, हमें भी अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, सच में खुशी बहुत ज़्यादा होती है आप लोग कमेंट करते हैं। तो हमारी एक बहन ने कमेंट किया है जिनका नाम है रितिका, तो उन्होंने कमेंट किया है कि उस दिन हमने दलिया बनाया था शाम को, तो उन्होंने कमेंट किया है कि दीदी हमारे हस्बैंड ये ये सब नहीं खाते हैं, आपके मतलब भैया खा लेते हैं ये सारी चीज़ें। तो हाँ सिस्टर, हमारे हस्बैंड जो है खा लेते हैं। वैसे उनका पेट तो नहीं भरता है इन चीज़ों से, पर कभी-कभी जो है मैनेज कर लेते हैं, हमें परेशान नहीं करते हैं जब हमारा मन नहीं होता है तो मतलब हम दलिया वगैरह या तैड़ी वगैरह बना लेते हैं तो वो खा लेते हैं। ऐसा नहीं करते हैं कि नहीं नहीं हमें मतलब सब्जी रोटी ही चाहिए। तो जब हम जल्दी में होते हैं, ज़्यादा टाइम हो जाता है शाम को, तो हम बना लेते हैं तो वो खा लेते हैं, हमें परेशान नहीं करते हैं। तो और आपका बहुत बहुत धन्यवाद सिस्टर जी, आपने बहुत ही प्यारा सा कमेंट किया है। तो यहाँ पे जो है झाड़ू वगैरह हमारी लग गई है। उसके बाद तो हमने कपड़े सूखने के लिए डाल दिए हैं। उसके बाद में यहाँ पर आ गए हैं अपनी अलमारी साफ करने के लिए, जो कि इसमें धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा बैठ गई। तो यहाँ पे हमने बैनर बिछा के रखे हुए हैं अलमारी में। वैसे पेपर वगैरह नहीं लगाते क्योंकि चूहे एक एक दिन भी नहीं चलने देते हैं। तो हम भी सोचते हैं कि अपना अलमारी हम सजाएं, पर नहीं हो कर पाते हैं चूहों की वजह से। तो यहाँ पर जो है डब्बे हमारे सारे तहस महस हो गए थे, इधर के उधर हो गए थे, ढूंढने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। तो मसाले, तेल और दाल वगैरह जिसमें जो भी है वो सारे डिब्बे हम बीच वाली अलमारी में रखते हैं, जो खाली हो जाते हैं वो ऊपर वाली में रख देते हैं। तो सारे डिब्बे आज हमने साफ करके और सभी अलग अलग करके रख दिए हैं अलमारी में अच्छे से लगा के साफ़ करके। और उसके बाद में बनाने लगे हैं रसगुल्ले। तो यहाँ पे सबसे पहले चाशनी बनने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पे हमने वन के जी ली है चीनी और उसके बाद में डाल दी है भगोने में जो चाशनी बनने के लिए और एक लोटा डाल दिया है पानी जो कि चीनी के दो अंगूर ऊपर से ही रहना चाहिए। तो यहाँ पे चाशनी हमारी जब तक बन रही है तब तक हम लगा लेते हैं। रसगुल्ले वाला जो पाउडर आता है, सीमा पाउडर बोलते हैं तो वही है। और वैसे खोया के भी काफ़ी टेस्टी बनते हैं। तो ये हमारा पैकेट दीपावली का रखा हुआ था जो कि हमने नहीं बनाया था। और काफ़ी दिन हो गए हैं रखे रखे तो हम सोचते हैं आज बना लेंगे, कल बना लेंगे, पर नहीं बनाते हैं। तो हमने कहा चलो आज बना ही लेते हैं। तो यहाँ पे जो है चाशनी हमारी बनकर तैयार हो गई है, उसके बाद में बनाने लगे हैं रसगुल्ले। तो यहाँ पे जो है हल्के हल्के हाथों से गोलियाँ छोटी छोटी सी बना लेंगे, उसके बाद में सेक लेते हैं। और ज़्यादा तेज़ भी आँच नहीं होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा धीमी होनी चाहिए क्योंकि फटने लगते हैं। तो यहाँ पे सिक चुके हैं अच्छे से और उसके बाद में गर्मा गर्म ही चाशनी चाशनी में डालेंगे ताकि अच्छे से फूल जाए। तो हम तुरंत ही डाल देते हैं। तो यहाँ पे सारी गोलियाँ हमने बना ली हैं और थोड़ी थोड़ी करके सेक ले रहे हैं। और ज़्यादा तेज़ आँच भी नहीं होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा धीमी, नहीं तो फिर फट जाते हैं और एक भी नहीं फटे थे, बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो गए थे। तो यहाँ पे सारे रसगुल्ले हमारे बनके तैयार हो गए हैं। तो दोस्तों आप लोग भी आ जाइए, खा लीजिएगा आके हमारे रसगुल्ले और ज़रूर बताइएगा कि कैसे बने हैं। और इसी कढ़ाई में जल्दी से मतलब अभी जो है गरम है कढ़ाई हमारी तो इसी में थोड़े से मिर्च वगैरह भून लेते हैं, धनिया, मिर्च और जीरा वगैरह जो भी है, सारी चीज़ें भून लेंगे नमक मिर्च पीसने के लिए। तो हम ऐसे ही नमक मिर्च पीसते हैं। और इससे जो है इस समय धूप भी नहीं अच्छे से निकल रही है तो इसमें जो है गरम कर लेते हैं, मिर्च वगैरह भून लेते हैं तो बहुत ही अच्छे से कुरकुरे हो जाते हैं तो पीसने में आसानी रहती है। तो पहले मिर्च भून लेते हैं और उसके बाद में धनिया वगैरह भूनेंगे। वैसे नमक मिर्च तो मिक्सी में भी पिस जाता है, पर वो उतना टेस्टी नहीं लगता है। तो मिक्सी भी है, हम मिक्सी में जल्दी नहीं पीसते हैं। तो सील पर ही पीसेंगे क्योंकि सील वाले की बात ही अलग होती है और बहुत ही टेस्टी लगता है नमक मिर्च। तो हम सील पर ही पीसेंगे। तो यहाँ पे मिर्च हमारी अच्छे से भुन गई है, इनको निकाल लेते हैं और उसके बाद में धनिया थोड़ी सी भून लेंगे और जीरा भून लेंगे और सौंफ भी मतलब डाल सकते हैं, पर सौंफ हमें याद नहीं रहा था, सौंफ रखी हुई थी पर ध्यान ही नहीं रहा था, हमें याद ही नहीं था कि सौंफ हमारे पास रखी हुई है। तो हम तब सारी चीज़ें डालते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है, टेस्टी भी लगता है नमक मिर्च। तो यहाँ पे हमारी मिर्च भुन चुकी है, उसके बाद में अब डालेंगे धनिया, थोड़ी सी धनिया भी भूनेंगे, खड़ा वाला धनिया जो होता है।
तो धनिया, जीरा सारी चीज़ें भुन गई हैं हमारी। उसके बाद में इसी में थोड़ी सी भूनेंगे मूंगफली, जो कि काफ़ी दिन से रखी हुई थी, जो कि मम्मी ने सावन में भेजी हुई थी। तो अभी भी हमने एक बार भी नहीं भूनी हुई है, तो हम सोच रहे हैं इसी कढ़ाई में भून लेते हैं थोड़ी सी। तो और जीरा, जीरा भी भून लिया है साथ में। तो दोस्तों आप लोग नमक मिर्च कैसे पीसते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और हम इसी तरीके से पीसते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। और थोड़ा सा हरा धनिया भी डालेंगे। तो यहाँ पे आर्थर भी सोकर उठ के आ गए हैं। तो अब जो है यहाँ पे मूंगफली भून रहे हैं, थोड़ी सी भून लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ी देर के लिए हमने अपने मिर्च वगैरह सारी चीज़ें छोड़ दी थी ताकि ठंडी हो जाए। ठंडी होने के बाद में ही ये कुरकुरे होते हैं। तो सारी चीज़ें हमारी ठंडी हो चुकी हैं। उसके बाद में बहुत ही अच्छे से कुरकुरे हो गए थे मिर्च भी, और इसके जो डंठे होते हैं वो तोड़ लिए थे हमने। डंठे तोड़ने के बाद में यहाँ पे बैठ गए हैं नमक मिर्च पीसने के लिए। तो यहाँ पर जो है ए, सारी चीज़ें हमने डाल ली हैं थोड़ी थोड़ी करके, थोड़ा थोड़ा करके पीसा था क्योंकि फैलने लगता। तो फिर दो तीन बार में पीस पाया था, पूरा एक डब्बा भर के पीसा था। तो आप सभी को थोड़ा पास से दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने मिर्च और थोड़ा हमारे पास खड़ा नमक भी रखा था, तो थोड़ा खड़ा नमक पीस लिया था, थोड़ी मिर्च रह गई थी फिर पिसा वाला नमक डाल लिया था। तो यहाँ पे हमने नमक और मिर्च, ही, हींग, जीरा और धनिया सारी चीज़ें जो भुनी हुई थी सारी चीज़ें डाली हैं। और उसके बाद मिर्च हमारी महीन हो गई। उसके बाद में धनिया डाली है, थोड़ा एक कटोरी भर के धनिया हमने काट रखा था। तो बहुत ही टेस्टी हमारा नमक मिर्च पिसा हुआ है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। ऐसा लगता था कि मतलब सारे मतलब अभी भी खा लें कुछ हो तो बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो दोस्तों आज का ब्लॉग हमारा यहीं तक रहेगा। आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।